अब देखेंगे जल्दी जल्दी खबरे की कारों और छोते वहनों पर पूरे गुजरात में 15 अगत से कोई टोल टाक्स में ही लिया जाएगा रविवार का अनंदी बेन ने पाकिदार अंदोलन के दोरान दर्ज हुए पत्राव के 438 में से 300 क्यानने केस वापस लेने ठालान कर दिया अभी दिन खतम भी नहीं हुआ था की आनंदी बेन पतेयों सरकार ने और बड़ी खुसना कर नाराज चल रही गुजरात के 4.65 लाग सरकारी करमचारियों और 4.12 लाग पेंशन धार को फोकुस कर दिया सुप्रीम कोट में शोहरा बुद्दीन शेक फरजी मुतभेर मामले में बीजेती अभ्या अक्सामच सांप को आरोप मुक्त किये जाने को चुनाती देने वाली एक याचिका को सुमवार को खारिच कर दिया याचिका पूर्व आई एस और सामाजे कारकरता हर्ष मंदर में दायत रिपी याचिका पर लगभग आदे घंटे तक सुनवाई के बार मैयमूर्ती स.A. बोबडे और मैयमूर्ती अशोक भुशन की पीच ने इस मामले को खारिच कर दिया मंदर ने बॉंबे हाई कोट के उस आदेश को चुनवाती बीति जिसके तहट निचली आदालत बीजित अध्यक्ष को आरोप मुख लिये जाने का पैसला बरकरार रखा गया था शाह को राहत देते हुए पीच ने कहा जब कोई वेक्ष्टी वाकी वेथित हो तो मुद्दा एक अलग रंग लेता है लेकिन जब किसी वेक्ष्टी का दूर दूर तक संपर्खना हो और वे मामले को फूल जीवित करना चाहता हो तो ये एक अलग मसला है राज्य सभामे मंगलवार को जीएस्टी विधेक के पेश होने की संभावना है बिल पर चर्चा के लिए बीजेपी ने विप जारी कार अपने सभी सबस्यों को अगले तीन दिनों तक सादन में उपस्थित रहने का देख दिया है बिल पर चर्चा के लिए बीजेपी ने विप जारी कार अपने सभी सबस्यों को अगले तीन दिनों तक सादन में उपस्थित रहने का देख दिया है मुझे भरोसा है कि हम सनसोधन करेंगे और जीस्टी विद्वेक पारिफ होगा राजनात सिंग ने कहा कि प्रस्तावि जीस्टी विद्वेक सभी परोक्ष करो कास्ठान लेगा सरकार निरादी सब्खा में जियस्टी के लिए सम्विधान संच खोधन को इस सब्सहा विचारत सूची बद किया है जियस्टी बिल्कों लेकर पिछले काफी समय से क्यास लगाए गारे हैं सरकार और विपक्ष के बीच इसके प्रावधानों को लेकर लंबी जटो जहद चली है मुके मंत्री अर्विंद केजरिवाल ने अपने विधायकों को अलर्ट किया है कि उन्हें अब ज्यादा सावधान रहा होगा पंजाब में होने वाले चुनाव में आम अधिपार्टी की जीट की निश्चित है इसलिए विरोधी गल हमें बदनाम करने के लिए लगातार शडियंतर कर रही है उन्होंने विधायकों को ये भी सलहा भी कि वे पुलिस के साथ साथ किसी से भी उलजनी का प्रयास ना करे और अपने इलाकों में लोगों के काम करने में जुटे रहे किजरिवाल चुमबाज से दस दिन के लिए पश्रियना के लिए मार्श जा रही है इसलिए उन्होंने विधायकों को सलहा देनी का ये कारिक्रम आयो जब दिया उन्होंने विधायकों से कहा कि हमें अब और साथा देहना होगा विरोधी लोग हमें उकसाएंगे हमारे परिवारों पर दबाव डालेंगे और हमें फसानी का प्यास करेंगे लेकिन हमें एक्ता दिखानी होंगी उन्होंने विधायकों को ये भी कहा कि उनकी अनुपस्थिपी में उपमुख्य मंत्री मनिश्ट सोधिया दिली सब्कार करने से तुख करेंगी उत्ते प्रदेश की राजधानी लखनों में कॉंगर्स अध्यक शाहुधानी का वाक्ति तोफ फारिक्रम सपल बनाने के बाद त्रशान किशोन ने अब कॉंगर्स अध्यक सोंिया अगन्धी के रोडशोוכ सपल बनाने में अपनी ताकर छोकी है प्रधानमंती नरेंद्र मोदी के संसरी शेक्र बनारस में कॉंग्रिस और अध्यक्ष सोन्या गांभी के दो अगस्त को होने वाले रोजशो को एत्री हास्तिक बनाने के लिए त्रशान्त की सोर बनारस पहुँच गए हैं सभी पतादिकारी और नेता अवायनसी में ही रहकर रनीती को अंतिम रुखेंगे बिजेपी नेता सुब्रमानियम स्वामी ने रक्षा मंत्री मनोहर परिकर का समर्थन किया है परिकर ने असहिशनूता परवेहस को लेकर बॉलिवुड स्टार आमिर खान की से चाहिती थी सौमी ने सुमवार को च्विट करते हुए कहा आमिर पर परिकर के बयान पर इतना हो हल्ला क्यों अगर आमिर जनब भूमी से बेंतह महबत से अंज़ान है तो उन्हें एक टीचर की जरुवत है सौमी का बयान ऐसे समय में आया है जो विपक्षी पाच्वों ने परिकर के बयान के लिए उनकी आलोचना की है एंसीपी के नेता माजिट मैमन ने कहा मुद्दे को उठाने का कोई सुख्षी नहीं बनता आमिर खान को राष्ट विरोधी बताकर परिकर ने गलत किया आमिर ने भारत की नहीं वलकी सरकार की आलोचना की थी जो कि देश में सौर्शन करने में नाकाम रही है अंडर वर्ड ओन डाउद इब्राहिम की भावी रिजवाना इकबाल हसन ने दिल्ली हाई कोर्ट में यासिता दायर करके कहा है कि उन्हें विदेश भूमने के लिए भारत सरकार से पास्पोर्ट चाहिए वो उस्ट्रेलिया और यूके जाना चाहती है प्याचिका में रिजवाना ने इन देशों में जाने की वज़ह भी बताई है रिजवाना ने बताया कि उनकी बेटे आस्ट्रेलिया में पढ़ रही है और बेटे का एड्मिशन अभी यूके की इनुवर्सिती में हुआ है लिहाजा वो वहाँ जाकर उनको सेटल डाउन करना चाहती है फिल्हाल भारत सरकान ने रिजवाना को भारत से दुबाई और दुबाई से भारत यात्रा करने का ही पास्पोर्ट जारी किया हुआ है वो किसी और देश में यात्रा नहीं कर सकती ऐसा उसके दाउद इब्राहिम से पारिवारिक हिष्टों के चलते क्या गया है मुसलाधार बारिश से सोमवार की सोबहा मुगल सराई रेलवे यार्ड में भारी जल भराव हो गया रेलवे ट्राक में पानी भनने के कारण सिग्नल फेल हो गए और दरजिन भन ट्रेने जहा तहा खड़ी हो गए इसे यात्रिय को काफी फजीहत की लगभग पोने दो घंटा बाद बरसाथ कम होने पर च्रेनों का परिचालन शुरू दुआ सिग्नल फेल होने के बाद अपवा डाउन की ट्रेनों को मुगैसराय स्टेशन वा आउटर के अलावा जीवनात पुर, कुछमन आदी स्टेशनों पर रोखना पड़ा मुस्लाद हर बारिश की वज़ा से एक हफ़ते में दो बार च्रेनों के परिचालन पर असर पर चुका है सिग्नल फेल होने से बीते 26 जुलाई को 23 भंडे तक च्रेनों की रफ्तार रुक गई थी बारिश से इने पर्षने के लिए रेल प्रसासन के पास कोई विकल्पिक व्यवस्था नहीं होने से या प्रियों को परिशानिक का सामना करना पर रहा है बियस्पी अध्यक्ष मायवती ने उत्रप्रदेश में कानून दिवस्था धस्थ होने का आरुप लगाते हुए राज्यों के मुख्यमंत्रिय अख्लेश व्यादव के स्थिते की मांग थी मायवती ने संसथ घवन में समधाताओं से कहा कि बुलन शेहर की दुष्टन की घटना से ये साबिक हो गया है कि राज्यों में कानून दिवस्था धस्थ हो गई है उन्होंने कहा इस घटना से साफ साहिर वी चिपा है कि उत्रप्रदेश में कानून का राज में ही जंदगात चल रहा है ब्येस की सुप्रवगों ने कहा कि मुख्यमंत्री को इस चगन्य घटना की जिन्नदारी देते हुए नैतिकता के आधार पर इस्थफा देना चाहिए अन्होंने कहा अगर उत्रप्रदेश में ही समहला जा रहा तो बेहतर होगा कि मुख्यमंत्री के पर्च से नैतिकता की अधार पर इस्थफा देना चाहिए ये मेरी सलाह है उत्रप्रदेश के बुलंद शहर जुले में हुए गैंग रेप मामले में मुख्यमंत्री अखिलेश रियादफ ने पुलिस अधिकारियों को इस घचना का खिलासा करने के लिए 24 गंटों का अर्टिमेटम दिया है जिसके बाद अधिकारियों की मीन दोड़ गई है अखिलेश के सक्स तेवर के चलते अब तक सस्पी और इंस्पेक्टर समेट 24 अधिकारियों को निलंबिक कर दिया गया है जबकि अभी और कई अधिकारियों पर गाज बिल्ने की संभावना है मुख्य मंत्री ने घचना को बेहत गमधीता से लेते हुए मुख्य सचीव गीपक सिंख्थल को तलब जिया और प्रमुख सचीव देवाशीश पांडा और पुलिस महाने देश्यक जावेद एहमद को पौरिं घचना स्थल पर धेजने का निर्देश दिया उन्होंने एक बयान ज्वारी कर कहा कि इस मामले में प्रभावी कारवाई ना होने की सिकी में पुलिस विभाग में उच्चतम स्तर पर भी कारवाई हो सकती है खबरों के सफर में फिलहाल इतना ही देश दुनिया की पलपल की खबरे हम आप तक पचाएंगे एक नए अंदाज में आपके मुबाइल फोन के माध हम से तो आप जुड़ रही मेट्रो टीवी से नमस्कार